जय माता दी मित्रों, 30 साल बाद सूर्य और शनि की युति बन रही है, कुंभ राशि के अंदर बन रही है। तो तुला राशि को शनिदेव क्या अच्छा प्रभाव देने वाले हैं, क्या बुरा प्रभाव देने वाले हैं और उसके उपाय क्या है। यानी सूर्य और शनि की युति वैसे तो बहुत अच्छी नहीं कहा जाती, ज्योतिष शास्त्र में सबसे बुरी युति सूर्य और शनि की मानी जाती है, जो कि 13 जनवरी से लेकर 15 मार्च तक भाई बनने वाली है। अब इसका तुला राशि पे क्या प्रभाव पड़ेगा, यदि बुरा प्रभाव पड़ेगा तो उसके उपाय क्या है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले ओम नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंग संभूतम तम नमामि शनिचरम। पहले हम शनि का ध्यान करते हैं, अब चर्चा करते हैं। तो आपकी राशि से ये पंचम भाव के अंदर सूर्य शनि की युति बनेगी और 13 फरवरी के बाद बनेगी, जो स्टूडेंट विद्यार्थियों के लिए खासकर अच्छी नहीं है। और लव कपल, युगल प्रेमी प्रेमिका, जो जिनका रिलेशनशिप चल रहा है, जिनकी मित्रता, उनके लिए ये युति बहुत अच्छी नहीं है। पहले तो विद्यार्थी के लिए देखा जाए तो उनके हेल्थ के लिए ये समय सही नहीं है, उनको चोट लग सकती है, उनको हेल्थ संबंधी कोई समस्या हो सकती है, माता पिता से इनके वाद विवाद एक महीने ज़्यादा रहेंगे, सरकारी चालान के योग इनके बन सकते हैं, किसी उलझन में विद्यार्थी लोग फंस सकते हैं। तो पहला चीज़ ये युति बहुत अच्छी नहीं है। दूसरा, प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात करें तो उनमें भयंकर वाद विवाद रह सकता है और कहीं ना कहीं दोनों के अंदर वाद विवाद बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। तो थोड़ा अपने एक दूसरे की बातों को इग्नोर करें, दिल पे ना लें, एक दूसरे पे टॉन्टिंग ना करें, नहीं तो वाद विवाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। दूसरा देखा जाए तो जो जिन जो अपना काम पार्टनरशिप में करते हैं, तो पार्टनरशिप में काम यदि आप कर रहे हैं या नया कोई काम कर रहे हैं तो 15 मार्च तक आपको रुक जाना है, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है, आपके साथ में पार्टनरशिप में धोखाधड़ी हो सकती है। और किसी को आपको 15 मार्च तक मोटा धन उधार नहीं देना है, यानी कि मार्केट में तुला राशि वालों को धन फंसाना नहीं है, मोटा धन उधार नहीं देना, किसी के प्रलोभन में आकर कहीं धन निवेश नहीं करना है। 15 मार्च तक किसी स्कीम में आपको धन निवेश नहीं करना है, याद रखिएगा, नहीं तो आपको ज़बरदस्त नुकसान हो सकता है। और इसके उपाय क्या हैं, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहला उपाय, तुला राशि को अपनी एक्यूरेट कुंडली को दिखाना चाहिए, यानी अपना आपको डिटेल मुझे व्हाट्सएप करके टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट में पूछ ले, नाम, date of birth, time of birth, place of birth भेज के आप ये पूछ सकते हैं कि आप पे क्या प्रभाव रहेगा। हमने जनरल तो बता दिया, लेकिन आपकी राशि पे उसका प्रभाव क्या ज़्यादा है तो उपाय कर ले, कम है तो, तो आपको चिंता की जरूरत नहीं। दूसरा, आपको एक जनरल उपाय बताता हूँ, आपको शहद की शीशी एक लेनी है और पूरा एक महीना उसको अपने पास रखें 13 फरवरी के बाद से, और एक महीना लाल कपड़े में बांध के अपने पास रखें, तो उससे आपका बीच बचाव हो जाएगा। याद रखिएगा, ये उपाय आपको करना है। जय माता दी।